हेलो फ्रेंज आप जैसे देख रहे हैं आपकी हमारे पैस जो थामनेल में मैंने लगाया था कि दो जो आजकल की डेट में कोईन हैं जो 10 रूपीज कोईन है वो बहुत ज्यादा फीक आने लगे हैं मार्केट में तो गवर्मेंट इसके लिए आप विदाउट देख रहे हैं तो आप जैसा कि 2 कोईन देख रहे हैं इसमें रियल और फिक का डिफ्रेंस है क्यूंसा है और इसमें 5 मेटर्स इस वीडियो में आप देखने को मिलेगा कि कि looks 10 रूपीस को आप जज कर सकते हैं कि यह कूँसा असली यह और कूँसा नकली है तो इसमें दोचीज होगी क कौन सा real है और कौन सा fake है इस video में तो आप में आपको इस video में दो चीज़े मिलेंगे कि आप इसके sign के recording आप check करेंगे कि इसमें कौन सा कोई सही है तो इसमें पूरे मैथोड को देखिएगा सबसे पहले तो चलिए हम देखते हैं तो आप वेलकम टेक्नो रंजे में और आप अगर हमारे चैनल को सस्क्राइब नहीं कियें तो प्लीज सस्क्राइब कर लीजिए क्योंकि मैं बताने जा रहा हूं इसके रिगार्डि साइड में ऊसमें आप देखना है जो 10 रूपी जो आदा सिल्वर पे आदा गोल्ड पे है और दूसरे में फेक आपको दिख रहा है राइट साइड में राउंड़ अप है वह पूरा पूरा सिल्वर पे 10 है तो यह पहला आपको मैथर्ड है जज्ज करने का कि कैसे 10 की कोई इनको real और fake आप discuss कर सकते हैं अब चलते हम दूसरे methods पे ओके तो दूसरे methods पे आपको ये पता लग जाएगा कि second method में ये है कि आपको real और fake में ये दिखो आपकी जो इंडिया और भारत लिखा हुआ है बिल्कुल जो original होगा वो opposition में होगा opposite side में और जो fake होगा वो बिल्कुल upside में होगा दोनों एक साथ होगा तो ये इसका sign है एक rule का दो आपको method मिला ऐसे पांच में इसमें method में बता रहा हूँ इस third method में आपके पास दो coin है इसमें आप तीसरे method में देख रहे हैं कि जो रूपीज हमारा इंडिया वो लिखा हुआ है silver coin पे और 10 रूपी हाफ आफ पे है और जो second वाले हैं उसमें रूपीज जो sign है इंडिया की currency हमारी वो गाइब है तो ये third method है जिसके through आप इसको पत देख रहे हैं दोनों coin में difference यह है कि जो original है उसमें कोई line नहीं horizontal और जो fake है उसमें horizontal दोनों side उपर नीचे line है तो आप हमेशा याद रखेगा कि जो real होगा उसमें lining horizontal नहीं होगा तो ये बहुत ही अच्छी अच्छी चीजे हैं इसमें coin को पकड़ने का तो इसलिए ये video को लाना पड़ा मुझे तो ये right हो गया और ये wrong हो गया okay अब हमारा fifth rule and last and fifth rule है कि आपको देखना है कि जो real है उसमे 10 stripes होंगे उपर जो बिंदिया है round किया हुआ है वो 10 होंगे गिनके देखिए और जो fake है उसमें 15 stripes होंगे या फिर हो सकते हैं कम भी हो तो ये आप judge कर सकते है इसके तुरू की 10 rupees coin कौन सा real और fake है तो ये है इनके rule आप ये कैसा लगा आपको वीडियो ये जरूर बताइएगा क्योंकि अगर आपको ये अच्छा लगा तो प्लीज जितना ज्यादा से ज्यादा हो share कीजिए subscribe करना मत भूलिए क्योंकि जितने भी more updates होंगे हमारे channel पे वो मैं आपको देता रहूंगा तो फिलहाल के लिए तो ये वीडियो में इतना ही ये rule है पांच rule याद रखना आप तो बहुत better है ओके तो ये right हो गया और ये wrong हो गया accordingly ओके तो फिलहाल के लिए thanks and share कीजिए इसमें और subscribe कीजिए हमारे channel को